हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Ester Value के बारे में, ठीक है। लास्ट हमने acid value and saponification value के बारे में पढ़ा था। Unit number three fat and oils देख रहे हैं, ठीक है। तो आज हम एनालिटिकल कांस्टेंट देख रहे हैं, तो दो हमने देख लिए, आज हमारा थर्ड है जो है Ester Value. Ester Value मतलब कि number of M G required, K O H required to saponify ester present in one gram of sample. आप एक ग्राम सैंपल लोगे, उसमें एस्टर जो प्रेजेंट होता है, ठीक है, वो एस्टर को सेपोनिफाई करने के लिए आपको कितना के ओ एच चाहिए, ठीक है, वो हो गया हमारा Ester Value. डन। अब हम बात करते हैं प्रिंसिपल के बारे में। तो प्रिंसिपल में क्या आएगा कि डिफरेंस बिटवीन जो हमारा सेपोनिफिकेशन वैल्यू है और एस्टर सॉरी एसिड वैल्यू है, उन दोनों के acid value and saponification value के बीच में जो डिफरेंस है वो हमारा हो जाता है Ester Value, ठीक है। तो आपको ये सीधा ही मिल जाता है। तो ये डेफिनेशन अगर एग्जाम में आपको पूछा जाए तो डेफिनेशन प्रिंसिपल में भी आप लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है, अलग से ना लिखो तो प्रिंसिपल में लिख देना तो भी चलेगा। तो Ester Value हमको कैसे मिलेगा, तो ester value is equal to saponification value minus acid value. अब हम बात करते हैं उसके सिग्निफिकेंस के बारे में। तो हायर Ester Value हम इंडिकेट करता है कि जो एस्टर प्रेजेंट होता है वो हाई अमाउंट में होता है और जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो लो होता है, ठीक है। आपका Ester Value अगर ज़्यादा आया तो ये वो इंडिकेट करेगा कि जो एस्टर प्रेजेंट है वो हाई अमाउंट में है और जो मॉलिक्यूलर वेट है फैटी एसिड का वो लो है, ठीक है। Ester Value क्या शो करता है, अमाउंट ऑफ अल्कली कंज्यूम, ठीक है, the amount of मतलब कि कितना के ओ एच चाहिए वो भी यहाँ पे एस्टर को सेपोनिफाई करने के लिए हमको कितना अल्कली की ज़रूरत है, ठीक है, वो भी शो करता है, ठीक है। तो ये Ester Value हो गया। नेक्स्ट हमारा है R M value. R M value मतलब रिसर्च मिसेल वैल्यू, ठीक है, इसको हम शॉर्ट में RM Value बोलते हैं। तो RM Value में क्या आएगा, तो पहले डेफिनेशन देखते हैं कि भाई M L of zero point one normal K O H required to completely neutralize soluble volatile fatty acid distil from five gram fat, ठीक है। फाइव ग्राम फैट में से हम जो वॉलाटाइल फैटी एसिड जो सॉल्यूबल होते हैं वो डिस्टिल करते हैं, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हमको कितना एम एल के ओ एच चाहिए, वो हो गया हमारा RM Value, ठीक है। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल में क्या आएगा कि भाई RM Value जो है वो हम बटर को प्योरीफाई करने के लिए खास यूज़ करते हैं, ठीक है। बटर की जो RM Value रहती है उसकी रेंज होती है ट्वेंटी फाइव टू थर्टी, ठीक है। प्रोसीजर है कैसे हम RM Value कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो सैंपल लेंगे, उस plus excess zero point one normal K O H solution लेंगे, उसको एसिडिफाई करेंगे एच टू एस ओ फोर के साथ और फिर उसका स्टीम डिस्टिलाइजेशन करेंगे। उसके बाद स्टीम स्टीम डिस्टिलाइजेशन करेंगे, उसके बाद डिस्टिल जो होगा वो कंटेनिंग होगा वॉलाटाइल एसिड, उसे हम टाइट्रेट करेंगे zero point one normal K O H solution and phenolphthalein indicator use करके, ठीक है। तो पहले आपको क्या करना है प्रोसीजर में, सैंपल ले लेना है, फिर एक्सेस अमाउंट में zero point one normal K O H solution ले लेना है, उसके बाद उसको एसिडिफाई करने के लिए H two S O four डालना है और उसके बाद स्टीम डिस्टिलाइजेशन होगा, जो डिस्टिल मिलेगा वो वॉलाटाइल एसिड कंटेनिंग होगा, टाइट्रेट करेंगे के ओ एच के साथ फिनोफ्थेलिन इंडिकेटर यूज़ करके, ठीक है। तो कितना इजी है सब देखो। उसके बाद हमको, अ, उतना करेंगे तो हमको फिर RM Value कैलकुलेट करनी होगी, ठीक है। तो RM Value कैलकुलेट, कैलकुलेट करने के लिए हमको यहाँ पे फॉर्मूला दी गई है कि भाई RM Value is equal to A minus B into N into eleven. तो ए आएगा यहाँ पे हमारा जो स्टैंडर्ड के ओ एच जो हमको टेस्ट के लिए चाहिए वो, बी आएगा हमारा ब्लैंक के लिए, और एन मतलब नॉर्मेलिटी है, ठीक है। तो आपको ऐसा ब्लैंक भी परफॉर्म करना पड़ेगा, आपने जो स्टैंडर्ड किया ना, ठीक है, वो स्टैंडर्ड करने के बाद आपको ब्लैंक भी ऐसा परफॉर्म करना पड़ेगा। तो स्टैंडर्ड का जो वैल्यू आएगा मतलब कि सैंपल का, ठीक है, वो आएगा हमारा ए और बी हमारा ब्लैंक आएगा और एन मतलब हमारी नॉर्मेलिटी, ठीक है। तो ये हो गया, हमको कैसे कैलकुलेशन करना है। अब हमारा आ गया सिग्निफिकेंस। तो सिग्निफिकेंस में क्या आएगा कि water soluble volatile free fatty acid का हम एग्जामिन एस्टिमेशन कर सकते हैं, बटर को प्योरीफाई कर सकते हैं। अगर हमारा हाई RM Value आया तो हमारी जो क्वालिटी होगी बटर की वो भी हाई रहेगी, ठीक है। तो ये सिग्निफिकेंस हो गए। तो ये दो, दो टॉपिक आज यहाँ पे हम ख़त्म कर रहे हैं।